हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको creamy creamy icecream बता रही हूँ, घर पर आप किस तरह से बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना क्रीम के। तो सही सुना आपने, कोई भी इसमें क्रीम ऐड नहीं होगी और कोई भी इंग्रेडिएंट्स ऐसा ऐड नहीं होगा जो आपके पास अवेलेबल ना हो। आज मैं आपको घर के ही सामान से इतनी अच्छी क्रीमी वनीला आइसक्रीम बताऊंगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, देखकर ही आपको पता चल गया होगा कितनी ज़्यादा अच्छी बन के तैयार हुई है। तो इसको बनाने के लिए मैंने ये दूध लिया है, दूध बॉईल किया हुआ ही है और इसको नॉर्मल कर लिया है। तो नॉर्मली इसी तरह से ही दूध लेना है। ये एक कप दूध लिया है और ये एक आधा कप दूध लिया है। तो आप जितना भी दूध लें उसी के अकॉर्डिंग ही बना सकते हैं, मतलब कि आप जितने भी दूध की बनाएं, मैं आपको बता रही हूँ। इसके बाद ही मैं इसमें आरारोट ऐड कर रही हूँ। तो आरारोट मैंने एक चम्मच और ये दो चम्मच इसमें आरारोट ऐड किया और इसके बाद ही मैं इसमें आधा बाउल ये चीनी ऐड कर रही हूँ। तो आपको ध्यान रखना है, चीनी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करना है। आप इसको टेस्ट कर लें, अगर आपको चीनी कम लगे तो आप चीनी और भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये आइसक्रीम है, जैसे ही ये सेट होती है इसके बाद थोड़ा कम मीठी लगने लगती है। तो कोशिश यही करें कि ज़्यादा ही मीठी हो। और ये देखिए, ये वनीला एसेंस, ये जब आइसक्रीम ही वनीला एसेंस है तो ये तो ज़रूरी है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, सभी को अच्छे से मिक्स करना है तभी आप इसको गैस पर रखें। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया था और मैंने इसको गैस पर रख दिया है। इसको बराबर से चलाते रहें, क्योंकि आपने जो आरारोट इसमें ऐड करेंगे आप तो इसकी वजह से ये नीचे चलने लगेगा और ये मिनटों में ही इसमें थिकनेस आने लगती है। आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर सकती हैं, ये बहुत ज़्यादा इजीली बनके तैयार हो जाती है। इसमें फ्रिज, सॉरी फ्रिज में नहीं, फ्रीज़र में रखी हुई मैं एक बड़ा चम्मच इसमें मलाई ऐड कर रही हूँ। तो इस मलाई को मैंने फ्रीज़र में रख दिया था, कल की मलाई है इसीलिए। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं और कुछ ही मिनटों में ही ये अच्छा खासा गाढ़ा बन के तैयार हो जाएगा दूध। तो ये देखिए, मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। इसी तरह से ही आपको ये दूध गाढ़ा बनाना है। तो अब मैं इसको जब ठंडा करूँगी तो ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। ये आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं, मैंने अरारोट ऐड किया है। ये देखिए कितना ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। मैं इसको मिक्सी के जार में ले रही हूँ और इसके बाद ही मैं इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो पाव रहता है उसका मैंने साइड्स का पार्ट निकाल दिया और ये पाव का जो वाइट वाला पार्ट रहता है वही ले लिया पूरा। ये भी मैंने इसमें मिक्सी के जार में ले लिया है और इसके बाद ही मैं एक चम्मच इसमें मलाई ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच से ज़्यादा ही मैंने इसमें मलाई ऐड कर दी। इन सभी को थोड़ा सा मिक्स करूँगी। इसके बाद ही मैं इसको रुक रुक कर एक से दो मिनट तक ग्राइंड करूँगी। तो आपको बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, रुक रुक कर करना है और सिर्फ एक से दो मिनट तक ही करना है। ये देखिए कितना ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर आ गया है। इसी तरह से ही आपको ये बना के तैयार करना था। अब मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। आप चाहें तो पूरी रात के लिए रख सकते हैं या छः से सात घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो इसी तरह से ही आपको कंटेनर लेना है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप लंच बॉक्स या बाउल में भी सेट करने रख सकते हैं। उसमें आप सिल्वर फॉयल या पॉलीथीन कुछ भी लगा दें। और ये देखिए पूरी रात मैंने फ्रिज में रखा रहने दिया। इसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये निकाल कर। तो देखा कितना ज़्यादा अच्छी खासी आइसक्रीम बनके तैयार हो चुकी है, कितनी ज़्यादा creamy बनी है, आपको देखकर ही लग रहा होगा। अब मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। तो इतनी अच्छी आइसक्रीम आप घर पर बना के तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, देखकर ही पता चल रहा होगा कि बहुत ज़्यादा अच्छी मार्केट की तरह आइसक्रीम, और वो भी ऐसे सामान से जो घर में इजीली अवेलेबल हो रहती हैं। तो इसको बनाना आप बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको ये पसंद आए तो फिर से कहूँगी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये निश्चित ही आपको काफ़ी पसंद आएगी। यकीन मानिए आज के बाद आप मार्केट की आइसक्रीम खाना भूल ही जाएंगे, सिर्फ घर पर ही बना के तैयार करेंगे, जो अच्छी भी लगेगी और हेल्दी भी होगी। Thank you.